पिछले कुछ समय से हमने देखा है कि जादू टोना और भूत प्रेत वाली जो मूवीज़ होती हैं अक्सर पब्लिक का ध्यान अपनी ओर खींच ही लेती हैं। और अभी हाल ही में हमने देखा था कि Shaitaan movie रिलीज हुई थी जो कि वशीकरण वाला जो टॉपिक था उस पर बेस्ड थी और movie ने ज़बरदस्त कमाई की थी। इस वीक इसी तरह की एक फिल्म रिलीज हुई है जिसका नाम है munjya, जो कि मैडॉक सुपरनेचुरल यूनिवर्स का पार्ट है। इससे पहले इसके अंडर Stree, Roohi और Bhediya जैसी मूवीज़ बन चुकी हैं और munjya इस यूनिवर्स की चौथी फिल्म है। Roohi और Bhediya movie को उतनी ज़्यादा सफलता नहीं मिली और वो फिल्में भी उतनी कोई ज़्यादा खास अच्छी थी भी नहीं, पर STREE Movie अब तक की बॉलीवुड की देखा जाए तो one of the best horror comedy film थी। तो आइए जानते हैं क्या munjya भी Stree वाला जो जादू है वो चलाने में कामयाब रहती है या नहीं। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यह फिल्म महाराष्ट्र क्षेत्र की एक दंत कथा पर आधारित है जिसमें एक संस्कार करने के बाद अगर एक पर्टिकुलर टाइम से पहले उसकी मौत हो जाती है तो माना जाता है वो ब्रह्म राक्षस बन जाता है जिसे munjya कहते हैं। तो ये फिल्म इसी टॉपिक के इर्द गिर्द घूमती है। जिस लड़के की मौत होती है वो अपने से उम्र में बड़ी लड़की से शादी करना चाहता था, इससे मतलब उसकी इच्छा पूरी नहीं हो पाती। अब वो munjya बनकर अपनी इच्छा पूरी करना चाहता है। अब फिल्म के बारीक बाकी जो किरदार हैं munjya से कैसे जुड़े हैं और कैसे फिल्म का जो हीरो है बिट्टू यानी अभय वर्मा, उसके थ्रू वो कैसे अपनी इच्छा पूरी करना चाहता है, यही फिल्म की कहानी है। वैसे तो फिल्म का टॉपिक ऐसा है जो हमें कांतारा और तुम्बाड जैसी मूवीज़ की याद दिला देता है, पर ये फिल्म उनसे कोसों दूर है क्योंकि इस फिल्म को उस तरह से नहीं बनाया गया है। ये एक हॉरर कॉमेडी फिल्म है तो फिल्म में बातों को उसी तरह से ट्रीट किया गया है। तो फिल्म में वो गहराई देखने को नहीं मिलती है, पर इस फिल्म का जो टॉपिक है वो काफ़ी बढ़िया था। इस पर उसी तरह की एक ज़बरदस्त फिल्म बन सकती थी अगर उसी अप्रोच से फिल्म को बनाया गया होता। पर munjya movie जिस पर्पज़ से बनाई गई है उसमें काफ़ी हद तक कामयाब रहती है, मतलब आपका अच्छा खासा टाइम पास तो कर ही देती है। फिल्म में बिट्टू और उनके मित्र बने तरनजोत सिंह आपको हंसाने में कामयाब रहते हैं और फिल्म कहीं भी आपको बोरियत महसूस होने नहीं देती है और फिल्म एक सही पेस से लगातार आगे बढ़ती रहती है। इस फिल्म का जो पिक्चराइजेशन है वो काफ़ी बढ़िया है और movie के हिसाब से देखें तो बैकग्राउंड म्यूजिक तो एकदम ज़बरदस्त लगता है और अपने अपने रोल के हिसाब से देखें तो सभी ने बढ़िया काम किया है। और मेन चीज़ ये है कि ये दर्शक कुछ अलग तरह का सिनेमा ढूंढ रहे हैं आजकल, तो ये फिल्म वो परोसने में कामयाब रहती है। पर Stree और भूल भुलैया जैसी हॉरर कॉमेडी मूवीज़ वाला जादू नहीं चल पाता है क्योंकि Stree या पुरानी वाली अगर भूल भुलैया में आप देखेंगे तो एक सीन में एक साथ आपको डर भी लग रहा होता है और हंसी भी आ रही होती है। वो चीज़ इस फिल्म में मिसिंग है। मतलब हंसी तो आपको कई सीन्स में आ जाती है पर वो डर वाली जो फीलिंग है वो फिल्म में कहीं भी नहीं आ पाती है। और फिल्म में कोई भी सरप्राइज एलिमेंट नहीं है, पूरी फिल्म प्रेडिक्टेबल है। और एंड में फिल्म वैसे तो बढ़िया है पर लास्ट में जो किरदारों का मेकअप किया गया है वो उतना अच्छा नहीं लगता है। पर ओवरऑल फिल्म ठीक है और इस गर्मी के मौसम में कहीं बाहर जाने से अच्छा है कि थिएटर में बैठकर आप पूरे परिवार के साथ इस फिल्म को एंजॉय करें। इस फिल्म के लिए मेरी रेटिंग रहेगी 6.5 स्टार्स आउट ऑफ 10।